बहुत बलिदान दिये हैं, कई पीडियों से वो संगर्फ भी करते रहें, जन सामान्य की सेवा भी करते रहें, और पीडियों से, मैं सालों से नहीं कह रहा हूँ, पीडियों से, जिस क्षण का इंतजार किया, वो आज सफलता को चूमने लगी है। हमारी संख्या, दो गुणा हो गई है, मद्दप्रदेश, गुजरात, छतिशगार, दिल्ली, उत्राखन, हिमाचल, ऐसे कई राज्यों में, हमारी पार्टी ने लगभग, क्लीन स्विप किया है। मैं इन सभी राज्यों, और अरुनाचल प्रदेश, ओडिसा, आंध्र प्रदेश और सिक्किम, विधान सभा के मद्दाताओं का भी, विशेश आभार व्यक्त करता हूं। मैं राज्यों की जन्ता को भी स्वाद दिलाता हूं, कि केंद्र सरकार, आपके विकास के लिए, कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी। आंध्र प्रदेश में, चंद्र बाबु नायडू जी के नेत्रुत्म में, एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है। बिहार में, नितिश बाबु के नेत्रुत्म में भी, एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है। साथियों, दस वर्ष पहले देश ने बदलाव के लिए जनादेश दिया था, तब देश ने हमें, क्योंकि वो समय था, देश निराशा की गर्त में डूप चुका था, 2013-14 का कालखन देखिये, देश निराशा की गर्त में डूप चुका था, प्रेजाईल फायूद सब्दों से में नवाजा जाता था, हर दिन अख़बारों की हिट लाइन गोटालों से भरी रहती थी, देश की हुआ पुरी अपने भविश्य के सब्द में आसंकित हो गई थी, ऐसे समय, देश ने हमें निराशा के गहरे सागर से, आशा के मोती निकालने का जिम्मा सोपा था, हम सभी ने, पूरी इमांदरी से प्रयास किया, काम किया, 2019 में इसी प्रयास पर विश्वास व्यक्त करते हुए, देश ने दोबारा प्रचंड जनादेश दिया, इसके बाद, NDA का दूसरा कारकाल, विकास और विरासत की गारंटी बन गया, 2024 में, इसी गारंटी के साथ, हम जन जन का अथिरवाद लेने, देश के कौने कौने में गए, आज तीसरी बार, जो आशिरवाद, NDA को मिला है, मैं इसके सामने, जनता जनारदन के सामने, विनए भाव से नत मस्तक हूँ, साथियों, आज का यह पल, नीजी तोर पर, मेरे लिए भी, भावुक करने वाला पल है, मेरी मां के जाने के बाद, यह मेरा पहला चुनाव था, लेकिन सच मानिये, देश की कोटी, कोटी, माताओ, बेहनों, बेटियों ने, मां की कमी मुझे खलने नहीं दी, मैं पुरे देश में जहां जहां भी गया, माताओं, बेहनों, बेटियों ने, अभुद्पुर्वस्ने और आशिरवाद दिया, और यह आख्ड़ों में नहीं जिख सकता है, देश के इतिहास में, महिलाओं द्वारा, बोटिंग के सारे रकोर्ट तूड़ गए, इस प्यार, इस अपने पन को, मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता, यह मेरे भावों में है, यह मेरे मन मस्तित के, कौने कौने में रचा बसा है, देश की कोटी कोटी माता और बहनों ने, मुझे नई प्रेरणा दी है, साथियों, पिछले दस साल में, देश ने बहुत बड़े फैसले लिये हैं, राष्ट प्रसम की भावना, हमें असामान्य लक्ष हादिल करने का, हौसला देती है, यह हमें, कुछ कर्ग गुजनरे की इच्छा शक्ति उत्पन्न करती है, हमने दुनिया की सबसे बड़ी जन्ग कल्यानकारी योजनाय चलाई, आजादी के सत्तर साल बाद, बारा करोड लोगों को नल से जल मिला, आजादी के सत्तर साल बाद, चार करोड गरीबों को पक्के घर मिले, देश के 80 करोड जरुरत मंदों को, मुप्त राशन की सुविधा मिली, करोडों गरीबों को, पांच लाख रुपे तक के, मुप्त इलाज की सुविधा मिली, राश्ट प्रथम की इसी भावना की वज़े से, जिम्मू किश्वी से 370 हटी, GST और IBC जैसे रिफार्म हुए, बैंकिंग रिफार्म हुए, हमने राश्ट हित को हमेशा सबसे आगे रखा, आप याद करिये, कोरोना का इतना बड़ा संकट आया, हमने वही फैसला लिया, जो देश हित में था, जन हित में था, हमने हर दबाव से अलग हट कर कदम उठाया, और इसी का नतीजा है, आज भारत, दुनिया की सबसे तेजी से विक्षिद होती बड़ी एकोनोमी है, राष्ट्र पथम की यही भावना भारत को आत्म निर्फर बनाएगी, साथियों, हमारे सामने एक महान संकल्प है, विक्षिद भारत का संकल्प, दस साल के बाद, लगातार तीसरी बार, जनता जनादन का प्यार, उनका अशिर बार, हमारा होसला बढ़ाता है, हमारे संकल्प को नहीं मजबुती देता है, नहीं उर्जा देता है, हमारे बिरोधी, एक जूट होकर भी, उतनी सीटे नहीं जीत पाए, जीतनी इस लोगसबा चुनाव में, अकेली बीजे पिने जीती है,